कक्षा:आठवीं, विषय हिंदी, पाठ पाँच, खेती से आई तब्दीलियाँ, भाग दो। बच्चों, इस पाठ के पिछले वीडियो में हमने यह पढ़ा था कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी जी को एक पत्र लिखा था। उस पत्र में उन्होंने अपनी बेटी को मानव की आदिम अवस्था से परिचित करवाया था। अर्थात बच्चों, उन्होंने उस पत्र में अपनी बेटी को यह बताया था कि कैसे इंसान पहले जब जंगलों में रहता था तो वह अपना गुजर बसर शिकार द्वारा करता था। वह जंगलों में शिकार करता था और उससे अपना पेट पालता था। धीरे धीरे जब मनुष्य को खेती करना आ गया, तब वह खेती करना शुरू किया और एक जगह रहने लगा, जिसके कारण गाँव और कस्बे बने। अब इस पाठ का शेष भाग हम अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे। अब हम अपने पाठ की शुरुआत करते हैं। जब लोगों को खेती करना आ गया तो उनका ज़मीन के पास रहना ज़रूरी हो गया। ज़मीन को जोत बोकर वे छोड़ नहीं सकते थे। उन्हें साल भर तक लगातार खेती का काम लगा ही रहता था और इस तरह गाँव और शहर बन गए। अर्थात बच्चों, आपको भी पता होगा कि खेती में कैसे पहले खेतों की जुताई होती है, फिर उसमें बीज बोए जाते हैं, फिर उसमें फसल होती है, फिर फसल की कटाई होती है, तब कहीं जाकर उसमें से अनाज निकलते हैं। तो किसान या मनुष्य का पूरा समय, पूरा साल उस खेती करने में चला जाता है। तो जब मनुष्य ने भी खेती करना सीखा तो उनका ज़मीन के पास रहना ज़रूरी हो गया। ज़मीन के पास रहने के कारण धीरे धीरे गाँव बसने लगे, कस्बे बसने लगे और फिर धीरे धीरे शहर बन गए। दूसरी बड़ी बात जो खेती से पैदा हुई वह यह थी कि आदमी की ज़िंदगी ज़्यादा आराम से कटने लगी। खेती से ज़मीन में अनाज पैदा करना सारे दिन शिकार खेलने से कहीं ज़्यादा आसान था। अर्थात बच्चों, जब मनुष्य ने खेती करना शुरू किया तब उसने शिकार करना बंद कर दिया, क्योंकि खेती करना शिकार करने से ज़्यादा आसान था। इसके सिवा ज़मीन में अनाज भी इतना पैदा होता था जितना वे एकदम खा नहीं सकते थे, इसे वे सुरक्षित रखते थे। बच्चों, जब मनुष्य खेती करना सीखा तो खेती में इतने अनाज पैदा होते थे कि उसके खाने के बाद में बहुत सारे अनाज बच जाते थे, जिसे वह फिर सुरक्षित एक जगह इकट्ठा करके रखने लगे। एक और मज़े की बात सुनो, जब आदमी निपट शिकारी था तो वह कुछ जमा न कर सकता था या कर भी सकता था तो बहुत कम, किसी तरह पेट भर लेता था। अर्थात बच्चों, जब मनुष्य शिकार पर अपना जीवन यापन करता था तब उसके लिए शिकार को इकट्ठा करके रखना मुश्किल होता था। वह किसी तरह से अपना रोज पेट भर लेता था।
उसके पास बैंक न थे जहाँ वह अपने रुपए या दूसरी चीज़ें रख सकता। उसे तो अपना पेट भरने के लिए रोज़ शिकार करना पड़ता था। खेती से उसे एक फसल में ज़रूरत से ज़्यादा मिल जाता था। अतिरिक्त खाने को वह जमा कर देता था। इस तरह लोगों ने अतिरिक्त अनाज जमा करना शुरू किया। मनुष्य ने जब खेती करना शुरू किया तो एक फसल में उसे इतना अधिक अनाज मिलता था कि अपना पेट पालने के बाद भी उसके अनाज बच जाते थे। फिर मनुष्य ने उस बचे हुए अनाज को जमा करना शुरू कर दिया। लोगों के पास अतिरिक्त अनाज इसलिए जमा हो जाता था कि वह उससे कुछ ज़्यादा मेहनत करते थे। जितना सिर्फ पेट भरने के लिए ज़रूरी था। तुम्हें मालूम है कि आजकल बैंक खुले हुए हैं जहाँ लोग रुपए जमा करते हैं और चेक लिखकर निकाल सकते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी को यह बताया है कि जब मनुष्य के पास अतिरिक्त अनाज बचने लगे तो मनुष्य ने क्या किया, उस अतिरिक्त अनाज को उसने इकट्ठा करके रखना शुरू कर दिया। मनुष्य ने खेती में अपनी आवश्यकता से ज़्यादा अनाज उगाते थे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता था कि उस अतिरिक्त अनाज को वह बाज़ार में जाकर बेचकर पैसे कमा सकते हैं और उन पैसों को बाद में वह बैंक में जमा कर सकते हैं। यह रुपया कहाँ से आता है? अगर तुम गौर करो तो तुम्हें मालूम होगा कि यह अतिरिक्त रुपया है, यानी ऐसा रुपया जिसे लोगों को एक बारगी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, इसे वे बैंक में रखते हैं। बच्चों, मनुष्य ने अपने बचे हुए अतिरिक्त पैसों को बैंक में जमा करके रखना शुरू कर दिया। वही लोग मालदार है जिनके पास बहुत सा अतिरिक्त रुपया है और जिनके पास कुछ नहीं है वे गरीब हैं। तो बच्चों, जैसा आप सभी भी जानते हो कि जिसके पास जितना अधिक पैसा होता है वह उतना अधिक धनवान कहलाता है और जिसके पास कुछ नहीं होता है या जो इंसान अपने बैंकों में कोई भी पैसा नहीं रख पाता है उसे लोग गरीब कहते हैं। आगे तुम्हें मालूम होगा कि यह अतिरिक्त रुपया आता कहाँ से है। इसका सबब यह नहीं है कि आदमी दूसरे से ज़्यादा काम करता है और ज़्यादा कमाता है। अर्थात बच्चों, जिस मनुष्य के पास अधिक पैसा है उसका अर्थ यह नहीं होता है कि उसने बहुत अधिक मेहनत की होगी तो ही उसके पास इतना अधिक पैसा आया होगा। मेहनत तो किसान भी बहुत अधिक करता है, लेकिन क्या उसके पास बहुत अधिक धन होता है? नहीं।
बल्कि आजकल जो आदमी बिल्कुल काम नहीं करता उसके पास तो बचत होती है और जो पसीना बहाता है उसे खाली हाथ रहना पड़ता है। कितना बुरा इंतज़ाम है। बहुत से लोग समझते हैं कि इसी बुरे इंतज़ाम के कारण दुनिया में आजकल इतने गरीब आदमी हैं। अर्थात दिन भर मेहनत करके अपना पसीना बहाने वाला मजदूर गरीब का गरीब ही रह गया और बिना मेहनत किए जो व्यक्ति अधिक धन कमाने लगा वह अधिक अमीर हो गया। और इस बुरी व्यवस्था के कारण ही आज हमारे देश में बहुत से लोग गरीब हैं। अभी शायद तुम यह बात समझ न सको, इसलिए इसमें सिर न खपाओ। थोड़े दिनों में तुम इसे समझने लगोगी। पंडित नेहरू जी ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी से कहा कि यह सब बातें शायद तुम्हें अभी नहीं समझ में आएंगी, इसलिए इस बातों को समझने के लिए तुम अपनी अधिक बुद्धि मत लगाना। थोड़े ही दिनों में यह सब बातें तुम्हारी समझ में अवश्य आने लगेंगी। इस वक्त तो तुम्हें इतना ही जानना पर्याप्त है कि खेती से आदमी को उससे ज़्यादा खाना मिलने लगा जितना वह खा नहीं सकता था। यह जमा कर लिया जाता था। उस ज़माने में न रुपए थे न बैंक। जिनके पास बहुत सी गायें, भेड़ें, ऊँट या अनाज होता था वे ही अमीर कहलाते थे। यहाँ पर नेहरू जी ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी को यह बताया है कि पुराने ज़माने में लोगों के पास जब पैसा नहीं था, बैंक नहीं थे, तो उस ज़माने में अमीर कौन होता था? जिनके पास बहुत सारी गायें, भेड़ें, ऊँट या अनाज होता था। यह सब जिसके पास होता था वही सबसे अमीर कहलाता था। तुम्हारा पिता जवाहरलाल नेहरू। तो बच्चों, इस पत्र के माध्यम से लेखक ने अपनी बेटी को अमीर गरीब के मापदंड एवं बचत प्रणाली से परिचित करवाया है। धन्यवाद।